Hello friends, welcome back to my channel Amriti fashion villa. आज की वीडियो में हम laddu gopal जी के लिए ड्रेस बनाने वाले हैं। ड्रेस तो बहुत ही सिंपल और सोवर सी है, एकदम प्लेन येलो कलर की है और साथ में येलो कलर की कैप है। बट इसका ये जो पटका आप देख रहे हैं ये ड्रेस को बहुत ज़्यादा खूबसूरत बना रहा है। बहुत आसानी से आप इसे बना सकते हैं। इसे बनाना बहुत ईजी है, मैंने बहुत ईजी वे में आपको बनाना बताया। किसी भी साइज के लिए आप बनाइए। वैसे मैंने इस वीडियो में ये जो ड्रेस बनाई है अभी चार नंबर के कान्हा जी को पहनाई हुई है और आप ये तीन और चार दोनों साइज के कान्हा जी को पहना सकते हैं। वीडियो के एंड में मैंने बताया है कि सभी साइज में आप किस तरह से बना सकते हैं। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ आप चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन पर प्रेस करके ऑल पर क्लिक कर लें, जिससे मेरे आने वाली वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। और अगर आपने मुझे अभी तक इंस्टाग्राम पर फॉलो नहीं किया है तो मुझे वहाँ पर फॉलो करिए। मेरा इंस्टाग्राम हैंडल है Amriti fashion fifty, या फिर लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स मिल जाएगा। चलिए हम वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं और देख लेते हैं हमने ये ड्रेस कान्हा जी के लिए कैसे बनाई है। ये देखिए, सबसे पहले मैंने यहाँ पे येलो कलर में ऊन लिया है और साथ में यहाँ पे टू एम एम में क्रोशिया हुक लिया हुआ है। तो चलिए हम स्टार्ट कर लेते हैं किस तरह से बुनेंगे। सबसे पहले हम यहाँ पे एक ऐसे करके लूप बनाएंगे। ये देखिए हमने बनाई। अब इसमें अपने हुक को डालेंगे। डालने के बाद यहाँ से हमने इस तरह से चेन बनानी है। देखिए एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह। हमने यहाँ पे टोटल चौदह चेन बनाई है। एक चेन मेरे हुक में है, इसके बाद हम दो चेन छोड़ेंगे और तीसरे चेन में हम इस तरह से डबल क्रोशिया बनाएंगे। तीसरी चेन में डाला और इसमें हमने डबल क्रोशिया बना दी। ये देखिए फर्स्ट चेन में हमने एक बार बनाया है। अब इसके बाद जितनी भी चेन आएगी सभी चेन में हम दो दो बार डबल क्रोशिया बनाएंगे। ये देखिए ये एक बार हुआ और यहीं सेम चेन में हमने एक और बार डबल क्रोशिया बना लिया। इसी तरह से हम अपना ये पूरा रो कंप्लीट करेंगे। ये देखिए फिर अगली चेन में यहाँ पे हमें दो बार डबल क्रोशिया बनानी है। ये हमारा एक हुआ और यही सेम चेन में हम एक और बार बना लेंगे। तो चलिए हम इस तरह से अपनी ये रो कंप्लीट करते हैं। सभी चेन में दो दो बार डबल क्रोशिया बनाते हुए फिर आगे बताऊंगी क्या करना है। ये देखिए हमने यहाँ पे अपनी एक रो कंप्लीट कर ली। अब यहाँ से वर्क को टर्न करेंगे और टर्न करने के बाद देखिए एक और ये दो, दो हमने चेन बनाई। अब यहाँ पे पहली चेन में हमें इस तरह से एक बार डबल क्रोशिया बनाना है और फिर देखिए दूसरी चेन में भी हम एक बार ही बनाएंगे, तीसरी चेन में भी हमें एक बार ही बनाना है और चौथी चेन में हम दो बार डबल क्रोशिया बनाएंगे। ये हमारी चौथी चेन है, इसमें हमने एक बार और सेम चेन में हमें एक और बार डबल क्रोशिया बना लेना है। इसी तरह से हमें अपना ये पूरा रो कंप्लीट करना है। तीन चेन में एक एक बार, देखिए पहली चेन में हो गया, फिर से एक बार, दूसरी चेन में हमारा एक बार हो गया, तीसरी चेन में भी हमारा ये एक बार हो गया। अब इसके बाद ये जो चौथी चेन आएगी इसमें हम दो बार बना लेंगे। ये देखें एक बार हुआ, यही सेम चेन में एक बार और हो गया। इसी तरह हम अपना ये पूरा रो कंप्लीट कर लेंगे। तीन चेन में एक एक बार, चौथी चेन में दो बार डबल क्रोशिया बनाते हुए। ये देखिए हमारी दूसरी रो भी कंप्लीट हो गई। अब यहाँ से वर्क को टर्न करेंगे और थर्ड रो में हमें क्या करना है, फिर से वही चीज़ करनी है। दो चेन बनाई हमने। अब यहाँ से देखिए एक चेन में हमने एक बार डबल क्रोशिया बनाई, और दूसरी चेन में हमने एक बार डबल क्रोशिया बनाई, तीसरी चेन में हमने एक बार डबल क्रोशिया बनाई और चौथी चेन में हमने देखिए एक बार डबल क्रोशिया बनाई। अब पांचवी चेन में हम दो बार डबल क्रोशिया बना लेंगे। इसी तरह से अपना ये रो कंप्लीट कर लेना है, चार चेन में एक एक बार और पांचवें चेन में हम दो बार डबल क्रोशिया बनाते हुए। चलिए कर लेती हूँ, फिर आगे बताऊंगी क्या करना है। ये देखिए यहाँ पे हमारी ये तीन रो हो गई है। अब चौथी रो आप बहुत ध्यान से देखें क्योंकि इसमें हम अपनी स्लीव बनाएंगे। तो ये देखिए यहाँ पे हमने एक और ये दो, हमने दो चेन बनाई, इसे भी हम एक डबल क्रोशिया ही मानते हैं। अब देखिए यहाँ पे फर्स्ट चेन में हमने इस तरह से डबल क्रोशिया बनाई, हमारी दो डबल क्रोशिया हो गई। फिर अगली चेन में हमने बनाया, ये हमारा तीन हो गया। फिर अगली चेन में हमने बनाया, ये चार हो गया और ये फिर अगली चेन में हमने बनाया पाँच हो गया। टोटल हमने पांच डबल क्रोशिया बनाई है। इसे इस तरह से करेंगे और देखें एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, आठ चेन स्किप करने के बाद हम नौवें चेन में इस तरह से डालेंगे और यहाँ हमें फिर से डबल क्रोशिया बनानी है। ये जो हमने छोड़ा है इसे हम स्लीव, ये है हमारी जो छूटा है, देखिए दो चेन में हमने दो बार बना लिया, फिर ये हमारा तीन बार हो गया, ये चार बार हो गया, ये पांच बार हो गया। सभी चेन में मैं एक एक बार डबल क्रोशिया बना रही हूँ। ये हमारा छः बार हो गया, ये सात बार हो गया, ये आठ बार हो गया और ये लास्ट हमारा नौ बार हो गया। ये हमारा फ्रंट पल्ला है, हमने यहाँ पे नौ बार बना दिया। फिर इस तरह से करेंगे, यहाँ पे एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, आठ चेन छोड़ने के बाद हमें यहाँ पे फिर से इस तरह से डबल क्रोशिया बनानी है। उस साइड हमने टोटल पाँच बनाई थी, तो यहाँ पे भी लास्ट में हमें टोटल पाँच डबल क्रोशिया बनानी है। एक हमारी बन गई है, ये हमारी दो हो गई, ये हमारी तीन हो गई और ये हमारी चार हो गई। अब देखिए यहाँ पे हमारी चेन ख़त्म हो गई है, लेकिन हमें डबल क्रोशिया इधर भी पाँच ही करनी है, तो एक हम इधर कहीं से ऐसे उठा के बुन लेंगे, या तो वहीं पे आप दो बार बुन लें, एक ही में दो बुन भी सकते हैं। तो इस तरह से देखिए पाँच हमारी इधर हो गई, पाँच इधर और ये नौ बीच में, और इधर हमने यहाँ यहाँ पे आठ आठ छोड़ दी है। तो इस तरह से ये देखिए चोली आ गई है। अब हम यहाँ पे चोली की अपनी लास्ट रो बुनेंगे, तो लास्ट रो हमें एकदम सीधी सी मिल जाएगी। इस तरह से हमने एक चेन बनाई और यहाँ फर्स्ट रो में, फर्स्ट चेन में इस तरह से एक बार हाफ डबल क्रोशिया बुनेंगे। तीन फंदे हैं, तीनों को एक साथ जब उतार देते हैं तो इसे हाफ डबल क्रोशिया बोलते हैं। ये देखें, ये इस तरह से तीनों फंदे को हमने एक साथ उतार देना है और यहाँ सभी चेन में एक एक बार हम हाफ डबल क्रोशिया बुन देंगे, पूरा यहाँ से लेके यहाँ तक। चलिए बुन लेती हूँ, फिर आगे बताऊंगी क्या करना है। ये देखिए यहाँ पे हमारी रो कंप्लीट हो गई है और ये हमारी चोली भी कंप्लीट हो गई है। ये इस तरह से आएगी, ये देखें।
और बैक से ऐसे आएगी। अब हमें यहाँ पे अपना घेर स्टार्ट करना है, तो यहीं से हम अपना घेर भी स्टार्ट कर लेंगे। ये देखिए एकदम सिंपल और आसान तरीका है, आपको कोई दिक्कत नहीं होगी। ये हमने यहाँ पे एक दो दो चेन बनाई। अब देखिए ये जो फर्स्ट चेन है इसमें हमने डाला और डबल क्रोशिया बुन दी। फिर हम इसी चेन में डालेंगे और डबल क्रोशिया बुन लेंगे। फिर देखें नेक्स्ट चेन में हमने डाला, डबल क्रोशिया बना ली और फिर यहीं सेम चेन में डाला और डबल क्रोशिया बना ली। इसी तरह हम यहाँ सभी चेन में डबल क्रोशिया बनाएंगे दो दो बार। ये देखें इस तरह से ऐसे करके हम अपनी पूरी रो कंप्लीट करेंगे। चलिए करती हूँ, फिर आगे बताऊंगी क्या करना है। ये देखिए हमने यहाँ पे सभी चेन में दो दो बार डबल क्रोशिया बना दिया है। अब यहाँ से अपने वर्क को ऐसे टर्न करेंगे और टर्न करने के बाद देखिए हमें क्या करना है, इस तरह से एक दो, हमने दो चेन बनाई, ऐसे करेंगे। देखिए फर्स्ट चेन में हमने डाला, फंदे को निकाला और ऐसे लंबा कर लिया। फिर हमने इस तरह से किया, अगली चेन में डाला, ये देखें फंदे को निकाला और इसे लंबा कर लिया। फिर हमने इस तरह से किया, यहाँ पे अगली चेन में डाला, यहाँ से फंदे को निकाला और इसे लंबा कर दिया। ये देखें तीन बार हमने किया है। अब यहाँ से ये देखें आप, सबसे पहले हम इसे यहाँ से पकड़ लेंगे। पकड़ने के बाद अब हम यहाँ से इसे ऐसे फंसाएंगे, फंसाने के बाद यहाँ से निकालेंगे। ये देखिए अब जो यहाँ पे हमने पकड़ा हुआ है उसमें से हम ऐसे करके डालेंगे। डालने के बाद ये फंदे को हमने निकाला और निकालने के बाद यहाँ पे हमने बुन दिया। ये देखें बुनने के बाद यहाँ पे हमें देखिए एक दो, हमने दो चेन बनाई। फिर इस तरह से करेंगे और ये देखिए जिस चेन में हमने बनाया था उसके बाद वाली चेन में एक बार, फिर देखिए अगली चेन में एक बार, फिर यहाँ अगली चेन में एक बार। ये देखिए हमने किया। फिर यहाँ से हम इसे ऐसे पकड़ लेंगे। पकड़ने के बाद यहाँ से हमने इस ऊन को निकाल लेना है और निकालने के बाद देखिए ये जो हमने पकड़ा हुआ है इसमें हम इस तरह से डालेंगे। डालने के बाद हमने फंदे को निकाला और इसे हमने इस तरह से बुन दिया। ऐसे करके अब फिर हमें यहाँ पे वही चीज़ करनी है, एक और दो, दो हमने चेन बनाई। फिर यहाँ से देखिए इस चेन में हमने बनाया था, कोई चेन मैं स्किप नहीं कर रही हूँ। ये देखें ये इस तरह से हम, सॉरी इसी में मैंने दो बार बना दिया, एक ही बार बनाना है सभी चेन में। ये देखें अगली चेन में हमने फिर से इसे इस तरह से बनाया और फिर यहाँ अगली चेन में बनाया, तीन बार हो गया। फिर से यहाँ से हमने इसे पकड़ लिया। पकड़ने के बाद देखें यहाँ से आराम से इधर से निकाल लेंगे ऊन को और निकालने के बाद ये जो ऊन हमने छोड़ा हुआ है इसमें से ये हमने ऐसे निकाला और ये बुन दिया। ये देखिए इस तरह से हम इसके पूरे राउंड पे बनाएंगे। चलिए बनाती हूँ, फिर आगे बताऊंगी क्या कर। ये देखिए हमने यहाँ पे बना लिया है एंड तक। अब हम क्या करेंगे, यहाँ पे इसे इस तरह से ज्वाइंट करेंगे। बट देखिए ये लास्ट में हमने ये बनाया तो दो चेन बना के ज्वाइंट करेंगे, एक और दो, हमने दो चेन बनाई। अब इधर भी हमारा वही डिज़ाइन है तो यहाँ से हम अब ज्वाइंट कर लेंगे इसे। ये इस तरह से हमारा, ये देखें ये यहाँ पे ज्वाइंट हो गया। ज्वाइंट करने के बाद हमें क्या करना है, देखिए एक और दो, दो चेन बनाएंगे और ये जो होल दिख रहा है ये देखें इधर हमने इधर बनाएंगे।
अब देखिए हमने ये जो दो चेन बनाई है इसे हम इस तरह से यहाँ पे डबल क्रोशिया बनाएंगे। ये भी हमारा एक डबल क्रोशिया ही है जो हमारी दो चेन है। तो यहाँ पे हमारा दो डबल क्रोशिया हो गया, ये तीन हो गया, ये चार हो गया, ये पाँच हो गया और ये हमारा छः हो गया। हमने यहाँ पे छः डबल क्रोशिया बनाई। फिर हम इस तरह से करेंगे और ये देखिए अगले वाले होल में डाल के यहाँ पे हम डबल क्रोशिया बुनेंगे। एक, ये हमारा दो, सभी में हमें छः छः बार बुनना है। ये देखिए हमने अभी तक तीन बनाया है और ये हमारा चार हो गया, ये पाँच हो गया और ये हमारा छः हो गया। ये हमने छः बार बना लिया। फिर हम इस तरह से करेंगे और अगले वाले में फिर हम छः बार बनाएंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच और ये छः। ये देखें ऐसे करके हमें सभी में छः छः बार बनाना है। चलिए बना लेती हूँ, फिर आगे बताऊंगी क्या करना है। ये देखिए हमने यहाँ पे इतना बुन दिया है, लास्ट में हम आ गए हैं। अब यहाँ पे हम इसे स्लिप स्टिच की हेल्प से जोड़ देंगे। ये इस तरह से हमने यहाँ पे इसे जोड़ देना है। ये देखें यहाँ पे हमारा ये अब जॉइंट हो गया। अब हमें यहाँ पे क्या करना है, देखिए एक दो, दो हमने चेन बनाई, इस तरह से करेंगे। यहाँ पे हमने ये देखिए ये जो छः चेन है इसमें से हम ये एक बार करेंगे, एक चेन में से ये हमने एक बार किया, फिर इस तरह से हमने दो बार किया और ये हमने तीन बार किया। ये देखें फिर से वही चीज़ करेंगे, यहाँ से इसे ऐसे पकड़ेंगे, ये हमने निकाल लिया। निकालने के बाद इसे यहाँ से लेके हमने इस तरह से और बुन दिया। अब यहाँ पे एक चीज़ हमारी चेंज रहेगी, ये देखिए हमें यहाँ एक चेन बनानी है इस तरह से। फिर हम ऐसे करेंगे और इसके बाद देखिए एक दो तीन जो चेन है इसमें हम करेंगे, ये एक बार हुआ, ये दो बार हुआ और ये हमारा तीन बार हुआ। फिर से हमें यहाँ से इस तरह से करना है और ये हमने यहाँ से निकाला। निकालने के बाद हम इसे इस तरह से ज्वाइंट करेंगे। ज्वाइंट करने के बाद फिर से हमने एक चेन बनाई और फिर हम ये वही चीज़ करेंगे। देखिए एक, दो और तीन। अब हमें तीन तीन बार करना है और सभी के बीच बीच में तीन तीन बार ही करना है, तीन तीन ही हम कर रहे थे, बट सभी के बीच बीच में हमारी चेन दो की जगह अब एक ही रहेगी। देखिए एक बना ली। तो ऐसे करके हम यहाँ पूरे राउंड पे करते हैं। चलिए कर लेती हूँ, फिर आगे बताऊंगी क्या करना है। ये देखिए हमने यहाँ पे अपना राउंड कंप्लीट कर लिया। अब यहाँ पे हमें किस तरह से बुनना है, ये देखिए यहाँ पे हमें एक दो, दो चेन बनाई, ये भी हमारी एक डबल क्रोशिया मानी जाती है। और फर्स्ट वाले में ही डाल के हम इस तरह से डबल क्रोशिया बुनेंगे। एक बार हमने बुना, ये हमने दो बार बुना, ये हमने तीन बार बुना, ये चार बार बुना और देखिए एक हमारा चेन था, टोटल पाँच हो गया है। और फिर हम इस तरह से करेंगे और अगले वाले में हम फिर पांच बार बनाएंगे। सभी में हमें पांच पांच बार बुनना है। एक, ये दो, ये तीन, ये चार और ये पाँच। पाँच डबल क्रोशिया हमने बना दी। फिर अगले वाले में देखें, एक, ये हमारा दो, ये हमारा तीन, ये चार और ये पाँच। इसी तरह हमें सभी के बीच बीच में पाँच पाँच बार बुन के और इसे स्लिप स्टिच से जोड़ देना है। चलिए जोड़ लेती हूँ, फिर आगे बताऊंगी क्या करना है। ये देखिए, ये हमारा पूरा राउंड कंप्लीट हो गया है। अब यहाँ पे हम किस तरह से बुनेंगे, ये देखें, यहाँ पे हमें सबसे पहले एक और दो, दो चेन बनानी है। अब देखिए ये हमारा पाँच पाँच का है, एक दो तीन चार पाँच, तो हमें इस तरह से बुनना है। एक बार, दूसरे में हमने दो बार, तीसरे में हमने तीन बार, चौथे में चार और ये पाँचवें में पाँच। ये देखिए इस तरह से हमने लिया। यहाँ से ऐसे पकड़ेंगे और इसे हम निकाल लेंगे। निकालने के बाद जो हमने पकड़ा था उसमें हमने डाला, डालने के बाद फंदे को निकाला और बुन दिया इस तरह से। अब हमें यहाँ पे देखें एक दो तीन, तीन देखिए और एक और बना लेते हैं चार, चार चेन बनाई। फिर हम इस तरह से करेंगे और यहाँ पे देखिए जिसमें हमने नहीं डाला उसमें डालेंगे नेक्स्ट वाले में, मतलब एक दो तीन चार और ये पाँच। ये हमने इस तरह से किया। यहाँ से फिर से पकड़ेंगे, ये हमने यहाँ से निकाल लिया। निकालने के बाद हमें इसमें से भी निकालना है, ये इस तरह से निकल के आया और यहाँ से ये जो हमने पकड़ा हुआ था वो है, इसे हमने बुन दिया। ये देखें, फिर यहाँ पे हम एक दो तीन चार, चार चेन बनाएंगे और फिर इस तरह से अगले वाले में डालेंगे। ये एक, देखिए एक और ये दो तीन चार और ये हमारा लास्ट पाँच। फिर हमने यहाँ से इसे पकड़ा, इसे यहाँ से निकाल लेंगे। निकालने के बाद ये जो हमने पकड़ा था इसमें से डाल के बुनेंगे इस तरह से। ये देखिए ऐसे करके हमें इसके पूरे राउंड पे बुन लेना है। चलिए बुन देती हूँ, फिर आगे बताऊंगी क्या कर। ये देखिए हमने यहाँ पे इसके पूरे राउंड पे बना दिया है, बहुत ही खूबसूरत लग रहा है। अब हम क्या करेंगे, यहाँ से इस तरह से एक चेन बनाएंगे और इसे लंबा करेंगे और हम यहाँ से अब इसे कट कर देंगे। इस तरह से हमारा हो गया है। अब देखिए इस पे आप लगा सकते हैं चिट चैट बटन पीछे से, बट मैं यहाँ पे डोरी बनाऊंगी और डोरी हम देखें यहाँ से बनाएंगे, स्लीव के पास से। जब यहाँ से हम बनाते हैं तो बांधने में फिटिंग बहुत अच्छी आती है। तो यहाँ पे हम अपने उनको इस तरह से अटैच कर लेते हैं। ये देखें, ये इस तरह से हमने अटैच किया यहाँ पे और इसे बांध देते हैं एक बार। बांध देंगे तो इसके खुलने का कोई भी वो नहीं रहेगा, नहीं तो जब हम डोरी खींच के बांधते हैं तो यहाँ से ये खुलने लगता है। ये देखिए, यहाँ से अब हम निकालेंगे और ये हम इस तरह से चेन बुन देंगे। लंबी सी हमें चेन बना लेनी है और सेम ऐसे ही हम इसके दूसरे साइड भी करेंगे। तो चलिए मैं कर लेती हूँ, फिर आगे आपको बताऊंगी कि क्या करना है। ये देखिए ड्रेस मैंने पहना दी है कान्हा जी को। अब इसके साथ हम बनाएंगे मैचिंग की कैप और एक पटका। तो कैप के लिए ये देखिए मैंने यहाँ पे इस तरह से एक लूप बनाई, एक दो तीन चार, चार चेन बनाएंगे और फर्स्ट चेन से हम इसे इस तरह से ज्वाइंट करेंगे। ज्वाइंट करने के बाद एक दो, ये हमारा एक डबल क्रोशिया हो गया। अब इसके अंदर हमें टोटल बारह बार डबल क्रोशिया बनाना है। तो एक हमारा हो गया है, ये देखें ये दो हो गया, ये हमारा तीन हो गया। इस तरह से हम यहाँ टोटल बारह बार डबल क्रोशिया बनाएंगे। चार हो गया, ये हमारा पाँच हो गया, ये छः हो गया। तो चलिए मैं बारह बार बना लेती हूँ, फिर आगे बताऊंगी क्या करना है। ये देखिए हमने यहाँ पे बारह डबल क्रोशिया बना दिए। अब हम इसे यहाँ पे स्लिप स्टिच से जोड़ देंगे। जोड़ने के बाद हमने एक दो, दो चेन बनाई और इस तरह से यहाँ पे हम फिर से डबल क्रोशिया बनाएंगे। एक चेन में हमने एक बार, दूसरी चेन में एक बार और तीसरी चेन में हम दो बार बना लेंगे डबल क्रोशिया। देखिए ये एक और यही सेम चेन में एक और बार। इसी तरह हम अपना पूरा रो कंप्लीट करके इसे स्लिप स्टिच से जोड़ेंगे। दो चेन में एक एक बार और तीसरी चेन में दो बार डबल क्रोशिया बना ये देखिए हमने बना दिया। अब यहाँ पे हम सभी चेन में एक एक बार डबल क्रोशिया बनाएंगे। ये थर्ड रो है हमारी। ये देखें ये इस तरह से सभी चेन में सिर्फ एक एक बार डबल क्रोशिया बनानी है इस तरह से। तो चलिए मैं बना के जोड़ लेती हूँ, फिर आगे बताऊंगी कि क्या करना है। ये देखिए ये हमारा हो गया है। अब हम इसे यहाँ स्लिप स्टिच से जोड़ेंगे और जोड़ने के बाद हमें यहाँ सभी चेन में सबसे पहले एक चेन बना लेते हैं, उसके बाद सभी चेन में एक एक बार सिंगल क्रोशिया बना देनी है। ये देखें इस तरह से। चलिए बना लेती हूँ, फिर आगे दिखाऊंगी क्या करना है। अब देखिए हमें क्या करना है। यहाँ पे एक दो, दो चेन बनाने के बाद सभी चेन में हम इस तरह से दो दो बार डबल क्रोशिया बनाएंगे। ये देखें आप चाहें तो तीन तीन बार भी बना सकते हैं और अच्छी फ्रिल आ जाएगी। देखिए मैं आपको तीन बार भी बना के दिखा देती हूँ। एक ही चेन में देखिए दो और ये एक तीन, इस तरह से भी आप बना सकते हैं। तो चलिए मैं यहाँ पे सब मैं तीन तीन बार ही बना के कंप्लीट कर लेती हूँ। आप एक इस तरह से भी देख लें, दो दो का मैंने कई बार बताया है। चलिए बना कंप्लीट कर लेती हूँ, फिर आगे बताऊँगी क्या करना है। ये देखिए ये हमारी कैप भी कंप्लीट हो गई है, बहुत ही खूबसूरत लगती है, इस तरह से आएगी।
ये ऐसे करके कान्हा जी को पहना देंगे, बहुत अच्छे से फिट आ जाएगी। अब मैंने यहाँ पे रेड कलर का ऊन लिया है पटका बनाने के लिए। तो देखिए इस तरह से हम यहाँ पे चेन बनाएंगे, एक दो तीन चार, चार चेन बनाने के बाद फर्स्ट चेन में हम डाल के इसे इस तरह से जोड़ेंगे। जोड़ने के बाद हमें क्या करना है, एक दो तीन चार पाँच छः, छः चेन हमने बनाई। अब यहाँ छोटे वाले सर्कल में जो हमने अभी बनाया है इसमें इस तरह से जोड़ देंगे। फिर हमें वही चीज़ करनी है, देखिए एक दो तीन चार पाँच छः, छः चेन बनाने के बाद फिर इसी छोटे से सर्कल में हमें डाल के इसे जोड़ देना है। इसी तरह हम इसमें कई बार बना लेंगे। चलिए बना लेती हूँ, फिर आगे बताऊँ। ये देखिए यहाँ पे मैंने ये छः बार बना दिया है। अब हम क्या करेंगे, इधर से देखिए चेन बुन लेंगे, इस तरह से लंबी सी चेन बुनेंगे हम। ये देखिए ऐसे करके हमें बुनना है, लंबी सी चेन बुनेंगे और फिर इसके दूसरे साइड भी सेम तरीके का फ्लावर बनाएंगे। पहले हम इसे थोड़ा लंबा कर लेते हैं। ये देखें बहुत सिंपल और आसान तरीके से आप इसे बना सकते हैं, बहुत ही खूबसूरत लगती है ड्रेस। देखिए, और ऐसे ही आप एक फ्लावर बना के कैप पे भी अटैच कर सकते हैं। ये इस तरह से मैंने इतना लंबा कर लिया। अब देखिए यहाँ पे क्या करेंगे, फिर से वही चीज़ हमें करनी है। ये देखें, ये एक दो तीन चार, चार चेन बनाने के बाद यहाँ पे हम फर्स्ट चेन में डाल के ज्वाइंट करेंगे और ज्वाइंट करने के बाद फिर से देखें एक दो तीन चार पाँच छः, छः चेन बनाई। अब ये हमारा जो छोटा सा सर्कल है इसमें हम डाल के इस तरह से ज्वाइंट कर लेंगे। ये देखें इस साइड भी हमारा फ्लावर बनेगा सेम तरीके से। फिर यहाँ पे एक दो तीन चार पाँच छः, छः के बाद फिर से हमें यहाँ पे डाल के ज्वाइंट कर लेना है। इस तरह हम टोटल यहाँ छः बार करेंगे, उसके बाद नॉट लगा के कट कर देंगे। चलिए कर लेती हूँ, फिर आगे बताऊँ क्या कर। ये देखें ये हमने पटका बना के यहाँ पे इस तरह से दे दिया है, बहुत ही खूबसूरत लग रहा है। अगर आप प्लेन येलो कलर की भी ड्रेस बना के इस तरह का पटका लगा देते हैं तो बहुत ही सुंदर लगता है। और कैप मैंने एकदम प्लेन ही रखी है, आप चाहें तो इस तरह का फ्लावर बना के यहाँ पे भी लगा सकते हैं, बट बहुत ज़्यादा लग जाने से ये इसका जो लुक आ रहा है ऐसे ये हाईलाइट हो रहा है वो ख़त्म हो जाएगा, ज़्यादा ज़्यादा रेड दिखने लगेगा। तो इसलिए मैं आपको भी यही सजेस्ट करूँगी कि आप ऐसे ही प्लेन रहने दें, बहुत ही खूबसूरत लगेगा। हमारी ड्रेस में वैसे ही खूबसूरत सा डिज़ाइन है। और आप चाहें तो यहाँ पे मोती वगैरह लगा सकते हैं कुछ। मुझे ऐसे ही बहुत अच्छा लग रहा था तो मैंने ऐसे ही छोड़ दिया। और ये ड्रेस मैंने अभी चार नंबर की कान्हा जी को पहनाई हुई है। आप ये ड्रेस तीन और चार दोनों साइज के कान्हा जी को पहना सकते हैं। और किसी भी साइज़ के लिए बनाने के लिए चोली आप बना लें। चोली की वीडियो ऑलरेडी अपलोडेड है सभी साइज के लिए, तो चोली आप बना लें। और जिस तरह से हमने स्टार्टिंग की है सेम तरीके से आप स्टार्ट करके घेर बना सकते हैं। घेर में आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, आप फर्स्ट रो से ही सेम तरीके से स्टार्टिंग करके और अपनी घेर को ऐसे लंबा करते चले जाएँ। तो आशा करती हूँ कि वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर अच्छी लगी है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिए और चैनल को भी सब्सक्राइब करिए। अब हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए हरे कृष्णा, राधे राधे।